जो ऑफिसर्स है उनको इमीडिएट बात करके इमीडिएट एक्शन लेके काम आवाम के बीच जाना है, काम करना बोल के आज के डेट में वो काम चल रहे हैं। आज गुलबर्गा के मेयर को लेके आज कांग्रेस पार्टी रोल निभाना चाहिए, वहाँ पे जाके लड़ना चाहिए। इतिहास में फर्स्ट टाइम बीजेपी हिम्मत किया है, इसके पीछे कहीं ना कहीं कांग्रेस का भी हाथ हो सकता है। आज आवाम की खिदमत नहीं हो रहा है, आज गुलबर्गा में डेवलपमेंट नहीं हो रहा है, आज सिटी कॉरपोरेशन ऑफिसरों का हुकूमत चल रहा है यहाँ पे।
आपको क्या लगता है बीजेपी सिंगल मेजोरिटी प्रूफ करके आगे बढ़ सकती?
नहीं नहीं बढ़ सकता, इंशाल्लाह ज़रूर ठहरेंगे। साउथ में मैं भी एस्पिरेंट हूँ।
मेरे साथ JDS party के उभरते हुए युवा नेता KRISHNA REDDY जी मेरे साथ हैं और ये वार्ड नंबर 16 के श्रीमती विजय लक्ष्मी जी के बेटे भी हैं। KRISHNA REDDY जी, सबसे पहले मैं आपको GULBARGA TIMES में welcome करता हूं। आपको अक्सर देखा गया है कि आप अपने वार्ड में वीकली सर्वे करते हैं, लोगों की परेशानियों को देखते हैं, वहाँ के मसले मसाइल को आप फोकस करते हैं और अक्सर आपको देखा गया है कि जो भी लोगों की परेशानी है तुरंत आप उसको दूर करते हैं। तो क-, किस तरीके से आप प्लान करते हैं और क्या इरादा है आपका अपने एरिया को लेकर, किस तरीके से आप डेवलप करेंगे आगे?
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू, नमस्कार। आज वार्ड नंबर 16 जो मेरे वालदा वहाँ पे कारपेंटर है, मैं आवाम के बीच गया था मेरे माँ के लिए वोट मांगने के लिए। उस टाइम पे मैं आवाम के बीच बात दिया था कि मेरे माँ अगर यहाँ से जीतेंगे तो मैं माँ के तरफ से मैं आवाम की खिदमत करूँगा बोल के। आज मेरे को हर संडे कंपलसरी मैं वार्ड में जाता हूँ, कहीं ना कहीं एक दो संडे मैं ड्रॉप हो चुका हूँ, मेरा हेल्थ का थोड़ा इशू था। आवाम जो भी तकलीफ़ में है, आज मेरे पास विथ रिकॉर्ड के साथ मैं कहना चाहता हूँ, आज बहुत सारे मसले हैं वार्ड नंबर 16 में। पहले ये वार्ड नंबर 13 बोल के था, उसके बाद में इसमें दो वार्ड डिवाइड करे, 16 और 15। तो 16 वार्ड नंबर में आज 10,000 वोट्स है हमारे पार्टी में, 10,000 चिल्लर वहाँ पे मेरे वार्ड में वोट्स है। आज वहाँ पे आवाम हमको, जबकि वहाँ पे कांग्रेस का गढ़ था, आवाम वहाँ पे हमको जीता है। जिताने के बाद मेरा जो फ़र्ज़ था मैं निभा रहा हूँ। हर संडे मैं विज़िट कर रहा हूँ। जो भी तकलीफ़ है, मैं सोचता हूँ आज वार्ड नंबर 16 के एक 5-6 लोगों को मैं जॉब भी दे चुका हूँ मेरे खुद के बिजनेस में।
बहुत अच्छी बात
क्यों बोले तो वहाँ पे बहुत सारे यूथ जो है, पढ़े लिखे लोग आज वहाँ पे बेकार भी है थोड़े। मैं वो लोग बेकार रहना नहीं चाह रहा हूँ। इमीडिएट मेरे बिज़नेस में जो रिक्वायरमेंट है, इमीडिएट 4-5 लोगों को मैं जॉब दे चुका हूँ।
और आने वाले दिनों में और मैं इंशाल्लाह अगर बिज़नेस मेरा अगर बढ़ेगा तो मैं और मेरे वार्ड में आवाम के जो भी और थोड़े लोग इंटरेस्टेड है काम करने के लिए, वो लोगों को मैं काम पे लगाऊंगा। और बहुत सारे मसले हैं अभी यूजीडी लाइट का हो, रोड का, पानी का, ये बहुत सारे मसले मैं हेल्प कर चुका हूँ।
कृष्णा जी, ब- मैं भी एक सवाल मेरा, मतलब मेरा क्या लोगों का भी एक बहुत सवाल लोग ये करते हैं अक्सर, जहाँ पे होटलों में ये बातचीत दिखती है कि भाई पहले जो आपका एरिया था वो एरिया अंडर कांग्रेस के दौर पर वो एरिया का, वो कहलाता था कि कांग्रेस की सीट थी वो एरिया में, तो आपके वहाँ पे जीत हासिल होने के बाद क्या अंतर लगा आपको? पहले का डेवलपमेंट कैसा था वहाँ का और अब का डेवलपमेंट कैसा है?
देखो, पहले जो वहाँ पे कॉरपोरेटर थे, बहुत सारे लोग शिकायत भी कर रहे थे, पहले जो कॉरपोरेटर थे कुछ काम नहीं करे, वो नहीं करे बोल के। अब हमको उनका जो काम करे या नहीं करे मेरे को लेना ना देना उनसे। मैं उनको यही बोला हूँ, आज से नया काम, नया कैंडिडेट तुम्हारे बीच आ रहा है खिदमत करने के लिए, हमको एक मौका दो, इंशाल्लाह हम पूरा आपके वार्ड में आके खिदमत करेंगे बोल के मैं आवाम के बीच जा रहा हूँ, खिदमत कर रहा हूँ। अभी पुराने लोगों का उन्होंने ये नहीं करे वो नहीं करे, वो बातें करने से टाइम वेस्ट करके मेरे को दूसरे वो बातें अगर भूल गए तो दूसरे काम भी हो सकते हैं। तो इसलिए मैं आवाम के बीच जाके काम कर रहा हूँ और आने वाले दिनों में मैं ऐसे ही करूँगा। और कॉरपोरेशन का बॉडी अभी इलेक्शन हो के तीन से चार महीने हो रहे हैं, यहाँ पे अभी तक बॉडी नहीं बना है। कई लोग ये भी बोल रहे हैं कि अरे बॉडी नहीं बना, क्या करा थे रेड्डी साहब काम वहाँ पे, जब सोशल मीडिया में आ रहे हैं बोल के कई लोगों का भी कहना है। आवाम के बीच जाने के लिए पैसा नहीं लगता है, बॉडी नहीं लगता है। आवाम के बीच जाना, जब आवाम को जाके हम पूछ पूछे तो ही बस है, आवाम को हिम्मत आता है।
बिल्कुल।
भले वो काम होता है नहीं होता वो सेकंड। अब दूसरे दूसरे एरिया के कारपेंटर्स बात करते हैं, मगर मैं वो बातों को ध्यान नहीं देते हुए मैं आवाम के बीच जा रहा हूँ, काम कर रहा हूँ। और इंशाल्लाह बॉडी बनने के बाद मैं जो मेरे वार्ड को डेवलप करना है, और मेरे माँ का भी यही कहना है कि हमको वहाँ के लोग जिताए। एक वहाँ पे एक हिंदू माँ को आज मेरे मुसलमान माँ और बहनों वहाँ पे जो हमको जो आज सेकुलरिज्म जो समझ के जो हमको जिताए वहाँ पे,
बिल्कुल। यानी गंगा जमुना तहजीब की एक बहुत बड़ी मिसाल कायम होगी।
हाँ, तो आज मैं मेरे वार्ड में जीता हूँ तो मेरे को ऐसा नहीं लग रहा कि मैं मुस्लिम एरिया में आके मैं जीता हूँ बोल के मेरे को फील नहीं हो रहा है।
मैं मेरे फैमिली, मेरे भाई, मेरे माँ और बहनों के बीच में आके जीता हूँ जीता हूँ बोल के मेरे को वहाँ पे फील हो रहा है।
कृष्णा जी, आपने बहुत अच्छी बात छेड़ी, आपने जीत की बात छेड़ी, तो मैं आ, आपके एरिया की सीट को लेकर अक्सर इलेक्शन के दौर पर इलेक्शन से पहले, वोटिंग से पहले ही लोग डिक्लेयर कर देते हैं कि भाई यहाँ की सीट KRISHNA REDDY जी ही जीतेंगे। तो क्या मतलब कैसा लगता था आपको कि भाई क्या वाकईतन आपको ये सीट आपके मतलब आप जीत सकेंगे, आपको कॉन्फिडेंस था?
देखो, मेरे को कॉन्फिडेंस था, मेरे पार्टी के लीडर्स भी साथ दिए, हमारे नासिर उस्ताद साहब, हमारे हदनान खान साहब, हमारे जहांगीर खान साहब, ये पूरे भाई हमको साथ दिए और पार्टी के लीडर्स भी हमारे साथ दिए। जिस दिन कैटेगरी आया था उस टाइम पे नासिर उस्ताद साहब का कहना था कि माँ को वहाँ पे इलेक्शन ठहरा करेंगे। तो नासिर साहब घर पे आए, माँ से बात करे, माँ बोले ठीक है आप मेरे बेटे हैं, KRISHNA REDDY छोटा बेटा, नासिर उस्ताद बड़े बेटे बोल के मेरे माँ आज भी वही रेस्पेक्ट से नासिर उस्ताद साहब को बड़े बेटे के जगह पे ही देखते हैं। जब बेटों का अच्छा होता है तो माँ ठहरने के लिए तैयार है बोल के माँ बोल दिए थे। तो मेरे को नासिर उस्ताद साहब का कहना था कि जाके आप फील्ड पे काम स्टार्ट करो बोल के मैं उनके बात पे जाके मैं काम स्टार्ट किया हूँ। जब मैं फील्ड में उतरा तो उस टाइम पे बहुत सारे सामने बातें आने लगे, यहाँ पे कांग्रेस का गढ़ है, यहाँ पे JDS का कुछ यहाँ पे बेस नहीं है, तो ऐसे नेगेटिव बातें बहुत सारे आने लग रहे थे।
बिल्कुल।
तो माँ के पास मैं बैठ के एक दिन रात में माँ के साथ बात किया तो माँ बोले बेटा वहाँ पे कांग्रेस का गढ़ है बोल रहे, ऐसा देख कैसा करता वो ये बोल के माँ कहीं ना कहीं सोच समझ के फिर एक बार सोचो। तो हम लोग फैसला किए थे कि माँ के लिए कुछ भी करेंगे बोल के। माँ बोले नहीं अच्छे दिल से आप आवाम के बीच जाओ, आवाम हमको साथ देती बोल के आज हमारे माँ का कहना था। आज मैं वैसी चलाऊँ, आज आवाम साथ भी दिया है, वहाँ पे हम जीते भी।
कृष्णा जी, आपको आपके एरिया में सबसे ज़्यादा किस चीज़ की कमी नज़र आई?
कमी देखो, अभी रोड्स डेवलपमेंट होना चाहिए, ओपन ड्रेन डेवलपमेंट होना चाहिए, आवाम वहाँ पे तो ये चीज़ों को लेके कमी है वहाँ पे।
अच्छा,
वार्ड नंबर 16 में लोगों का जो आवाम के बीच हम गए थे, कमी आज हमको नज़र क्या आ रहा है, आज आवाम बोल रहे हैं कि अरे भाई हमारे वार्ड में कारपेंटर है बोल के आज हमको फील हो रहा है बोल के आवाम बात कर रहे हैं। उनके फ़ोन्स अटेंड करना, इमीडिएट जो भी मसले, कचरे के गाड़ियाँ नहीं आए, ड्रेन भर गया है, लाइट कट गया है, लाइट का बल्ब चले गया है, नल का पानी गंदा आ रहा, नल पानी सही नहीं आ रहा, तो इमीडिएट मैं रेस्पॉन्स कर रहा हूँ, इमीडिएट रेस्पॉन्स कर रहा हूँ। इमीडिएट जो है, जो ऑफिसर्स है उनको इमीडिएट बात करके इमीडिएट एक्शन लेके काम आवाम के बीच जाना है, काम करना बोल के आज के डेट में वो काम चल रहे हैं। आज आवाम वहाँ पे कमी महसूस नहीं हो रहा है, जो कमी है आवाम के बीच वो आज महसूस आवाम को नहीं हो रहा है कमी। तो आज इंशाल्लाह आज काम बहुत अच्छे बन रहे हैं वहाँ पे।
अच्छा,
तो कमी बोले तो क्या है, अभी बॉडी बनने से पहले हम लोग अभी वहाँ पे मैं सोचता हूँ हमारे वार्ड में एक गार्डन है पानी के टाकी के पास, मेरे को गार्डन को डेवलपमेंट करना है तो उसके लिए बॉडी बनना ज़रूरी है। रोड्स है और वो ट्वेंटी फोर आवर्स वाटर का भी कुछ अप्रूवल हो चुका है, वो आने के लिए अभी टाइम लगेगा। हाँ, एक पाँच छः बोरेल होना चाहिए वहाँ पे, वो भी बॉडी बनने के बाद ही हम लोगों को इम्प्लीमेंट करने के लिए मौका मिलता है। आज हैं बहुत सारे आवाम, देखो अभी वार्ड नंबर सोलह में मैं सोचता हूँ पाँच साल भी मेरे लिए कम गिरेंगे, उतना काम है वहाँ, उतना काम है।
अच्छा, वो वार्ड में इतना काम है क्यों? क्या लगता है आपको पिछले बार जब वहाँ पे कांग्रेस की सीट थी, कांग्रेस के कारपोरेटर थे, तो उन्होंने वहाँ पे क्या कुछ डेवलपमेंट आपको नज़र नहीं आया कि कांग्रेस के दौर में वहाँ पे कुछ डेवलपमेंट हुआ है?
कांग्रेस के टाइम पे डेवलपमेंट तो ऐसा कुछ स्पेशल नज़र नहीं दिख रहा है मेरे को।
अच्छा,
जो रोड्स बने वो आज रोड पुट के पूरे दिख रहा है नहीं, सीसी रोड। जो नाली बने अब प्रॉपर नहीं बने, तार रोड बना प्रॉपर नहीं बना, और ड्रेन का काम करे यूजीडी का, वो आज तक कई घरों को कलेक्शन नहीं दिए, कई घरों के सामने टाकी बना लेके यो टाकी में स्टोरेज कर रहे।
अच्छा, अच्छा,
तो कहीं ना कहीं यूजीडी का काम जो बहुत बड़ा प्रोजेक्ट था हमारे वार्ड में, काम हो चुका है। जो काम होने के बाद में वो जो पाइपलाइन जो घर के जो बाथरूम्स के लाइन से वो हमारे वो यूजीडी को कनेक्शन देना है। लगभग मैं एक डेढ़ दो सौ घरों को अभी तक कनेक्शन नहीं हुआ है, अभी तक टाकी में स्टोरेज चल रहा है। ये कहीं ना कहीं क्या है, ऐसा होने से बीमारियां फैलते हैं, इन्फेक्शन बढ़ता है। ये कामा है समझो। मैं उसके कंसल्ट ऑफिसर्स को बात करें तो नहीं साहब वो पहले से जैसा है वो है बोल के बहाने बना रहे। ये बॉडी बनने के बाद हम लोगों को भी क्या है, बात करने के लिए एक मौका रहता कॉरपोरेशन ऑफिस में। आज बॉडी नहीं बना, हम लोगों को बात करने के लिए वहाँ पे उतना वज़न जो कारपेंटर का है वो आज उतना महसूस नहीं आएगा।
रेस्पॉन्स कर रहे अभी कॉरपोरेशन के ए डबल ई जो भी ऑफिसर्स है, कमिश्नर है, आ, हम लोग उनको जा रहे कंप्लेंट्स दे रहे तो रिस्पॉन्स कर रहे मगर जो बॉडी बनने के बाद में जो प्रेशर का रिस्पॉन्स आता है, प्रेशर के काम होते हैं, वो अभी उतना नहीं आ रहा है।
अच्छा, हाल ही में एक रोड के मसले को लेकर आपका एक वीडियो वायरल हुआ था, काफ़ी वायरल हुआ था कि आपने रोड के काम को रोक दिया, क्या मसला था वो?
देखो, मेरे वार्ड में तार रोड का टेंडर अलॉटमेंट हुआ था। जिस दिन मैं इलेक्शन के कैंपेनिंग के टाइम मैं फिर रहा था, हमको खुद चलने के लिए वहाँ पे तकलीफ हो गया था।
अच्छा,
जिस दिन इलेक्शन डिक्लेयर हो गए थे उस टाइम पे पर्पजली जो है हम लोगों की गाड़ियाँ नहीं घूमना बोल के रोड पूरे खोद के रखे थे
वहाँ पे
वार्ड नंबर 16 में। वहाँ पे क्या करे, उसके बाद में कंकर विंकर वो डाल के उसके बाद में जो काम कंटिन्यू होना था काम को ब्रेक किया गया है। जब मैं जाके ए डबल ई से बात कर रहा था तो लैंड ऑर्डर मेंटेन करता हूँ, वो करता हूँ बोल के कारपेंटर को, एरिया के कारपेंटर को इस तरह बात किया है। तो मेरे को इशू को लेके रेस करना था, सोशल मीडिया में जाना था। मैं वो लोगों से क्वालिटी काम पूछा हूँ एज़ पर टेंडर, जो भी टेंडर के जो क्लॉज रहते हैं उसके हिसाब से काम होना बोल के मैं जाके वहाँ पे सर्वे किया था। वो उस टाइम का काम नहीं हो रहा था, उसलिए मैं
उसमें एक कंफ्यूजन भी था KRISHNA REDDY जी, आपने कहा था कि भाई स्पेसिफिकेशन के हिसाब से काम नहीं हो रहा है, लेकिन ए डब्ल्यू का स्टेटमेंट था कि भाई ये स्पेसिफिकेशन के हिसाब से काम हो रहा है, ये अप्रूव्ड हुआ है डीसी से और, अ, कमिश्नर, कॉरपोरेशन कमिश्नर से। तो क्या मसला था ये, ये कंफ्यूजन एक थोड़ा सा।
देखो अभी ए डबल ई का था, मैं जिस दिन मैं वहाँ पे क्वालिटी चेक करने गया, टेम्परेचर चेक करने गया, वो मेरे को चेंजेस बत-, दिखा।
अच्छा,
मैं जब क्वालिटी थर्ड पार्टी जब वहाँ पे आए थे उस टाइम पे मैं क्वालिटी और टेम्परेचर चेक कर रहा था, तो वहाँ पे कहीं ना कहीं मेरे को चेंजेस लगा।
हम्म, हम्म। हाँ,
तो लोग तो देखो अभी चोर मैं चोरी करें बोल के नहीं बोलता,
बिल्कुल।
तो ऐसे वहाँ पे रोड को लेके स्कैम जो भी चल रहा था उसके लिए मैं सोशल मीडिया में आवाज़ उठाना पड़ा। उसका अभी तक कोई रिस्पांस नहीं है, मगर वो लोग काम तो कर रहे हैं, स्टार्ट भी कर चुके हैं। अभी पूछे तो बोलते नहीं ये कॉरपोरेशन इलेक्शन से पहले अलॉटमेंट हुआ था, ये एमएलए के फंड में अलॉटमेंट हुआ था बोल के कहीं ना कहीं एमएलए का सपोर्ट वहाँ पे दिख रहा है।
KRISHNA REDDY जी, आप, अ, पहली बार आप कॉरपोरेशन सीट मतलब कॉरपोरेशन इलेक्शन में आए, आपने जीत भी हासिल की, तो, अ, आपकी नज़र में एक कारपोरेटर कैसा होना चाहिए? क्या आप, क्या लगता है कि कारपोरेटर को किस तरीके से अपने एरिया में काम करना चाहिए?
देखो मैं 2013 में वार्ड नंबर 17 से मैं कारपोरेटर वहाँ पे मैं ठहरा था, शरणु मोदी साहब के सामने।
उस टाइम पे हमारे पार्टी में रेऊर फैमिली हमारे पार्टी में थे, दत्तात्रेय पाटिल साहब के माताजी जो है ना एमएलए थे हमारे पार्टी में।
अच्छा।
उस टाइम पे मेरे को कहीं ना कहीं मेरे लीडर्स मेरे को हाथ दिए। वार्ड नंबर सत्रह, दो हज़ार तेरह की बात कर रहा हूँ, मेरे वहाँ पे हार हो गया। आली में वार्ड नंबर सोलह, सत्रह नहीं सोलह में आज मेरे को, भले मैं कारपेंटर नहीं हूँ, मेरे वालदा वहाँ पे कारपेंटर है, मगर मेरे को जो मुकाम मिला है खिदमत करने का, कारपेंटर साहब बोल के लोग मेरे को बुलाने का, वो मेरी माँ के तरफ से मिला है।
सोलह। जी। बिल्कुल, आपने एक बात बहुत अच्छी कही कि मतलब लोग आपकी तरफ बहुत जल्द, हमने भी देखा है कि शायद मतलब पहली बार ऐसा हुआ है कि एरिया के लोग ज़्यादा से ज़्यादा अपने कारपोरेटर से जुड़े हुए हैं। तो कैसा लगता है आपको कि जब आ, आ, इतने लोग आपके ऊपर भरोसा करते हैं तो आप कितना, किस हद तक आप कोशिश ये करते हैं कि भाई लोगों की नज़र में और खरे उतरें?
देखो, मेरे फैमिली में, मेरे ब्लड में जो है, मेरे को कोई भी अगर नया बंदा मेरे को मिलता है तो उससे मैं दोस्ती करता हूँ पहले।
बिल्कुल।
मेरे को खुशी महसूस होता है कि खिदमत करने का, कोई प्रॉब्लम में है, कोई हॉस्पिटल में है, किसी के घर में शादी है, तो कोई तकलीफ़ में मेरे सामने अगर आके वो बैठा तो मेरा दिल गवारा नहीं करता, मैं उसको जो मदद करना मेरे दिल से करता हूँ। वो हमारे इसमें ही है, नेचर में ही है। आज उसलिए मेरे को वार्ड नंबर सोलह में पूरे मेरे को नौजवान भाई मेरे साथ देते। मैं वार्ड में गए तो लगभग एक पचास सौ लोग यूं ही जमा हो जाते। जाता हूँ अकेला, ड्राइवर मैं दोनों ही जाते, मगर इमीडिएट अरे हम आए बोल के पूरे लोग इमीडिएट आके वहाँ पे हमारे साथ ठहरते।
आपने ये कैसा सोचा कि मतलब भाई हर हफ्ते वीकली एरिया में जाना, वहाँ के लोगों को परेशानियों को हल करना, क्या लगता है क्या ये एक राजनीति ही आपको वहाँ लेके जाती है या आपका एक पर्सनल इंटेंशन रहता है कि लोगों तक पहुँचे?
नहीं देखो, मैं जब कैंपेनिंग कर रहा था वार्ड नंबर सोलह में, मैं इस टाइम उस टाइम पे आवाम के बीच बात दिया था। क्या बात दिया था, यहाँ पे वार्ड नंबर सोलह में ऑफिस रहेगा इंशाल्लाह। मेरा वार्ड नंबर सोलह में ऑफिस है। अभी बॉडी बनने के बाद में मैं ऑफिस को थोड़ा इम्प्लीमेंट करना चाह रहा हूँ।
अच्छा।
और एवरी संडे मैं आवाम के बीच रहूँगा वार्ड में। क्या हो जाता, दूसरे दूसरे कारपेंटर्स को भी हम देख रहे हैं, देख चुके हैं, जीतने के बाद पाँच साल ये लोग दिखते ही नहीं।
बिल्कुल।
तो मैं वो शिकायत नहीं आना बोल के हर आठ दिन को संडे टू संडे जाके लोगों के बीच रहता हूँ, चार पाँच घंटे मैं वार्ड में टाइम देता हूँ। हर एक अलग अलग स्पॉट पे जाता हूँ वार्ड में। वहाँ पे मेरे को क्या है, वार्ड के प्रॉब्लम्स तकलीफ पूरे समझ में आते हैं। मैं इमीडिएट जो है उसका एक्शन लेके उनको काम कराता हूँ।
कृष्णा जी, क्या आपके मतलब ख्वाहिशात है, क्या आप चाहते हैं कि आप अपने एरिया को किस मुकाम पे देखना चाह रहे हैं? तो क्योंकि देखिए आजकल एक ही एरिया नहीं, ब- शहर में कई सारे ऐसे लोग हैं, नौजवान पीढ़ी है जो बेकार है, जिनके पास एजुकेशन के लिए फाइनेंशियली वो लोग कमज़ोर हैं और कुछ एरिया में डेवलपमेंट नहीं है। तो वैसा आप अपने एरिया को किस मुकाम पे पहुंचाना चाहते हैं, क्या देखना चाहते हैं आप एरिया में कि भाई हंड्रेड परसेंट आपका एरिया मतलब महफूज हो और पूरे वहाँ पे डेवलपमेंट हो?
देखो, मैं जो आज ये पोजीशन में आया हूँ, आज मेरे माँ बाप का दुआ है और अल्लाह ताला का दुआ है। मैं खुद ही छः सौ रुपये में काम करे असल आदमी हूँ। सिक्स हंड्रेड रुपीज़ में मैं सोलह साल की उम्र में मैं काम कर रहा हूँ।
सोलह साल।
हाँ, हम लोग फाइनेंशियली से बहुत प्रॉब्लम में थे। मेरे पिताजी का छोटा होटल था, आज भी है। मेरे वालदा भी घर पे कपड़ों का बिजनेस करते थे, आज भी वो क्लाइंट्स उनके साथ जुड़े हुए हैं। जब मेरे को 16 साल की उम्र में मैं खुद काम कर चुका हूँ, गरीबी क्या है वो हमको मालूम है। तो आज मैं मेरे वार्ड के पूरे नौजवान भाइयों को यही बोलता हूँ, माँ बाप हमको इतने तकलीफ़ से हमको पढ़ाते हैं। आप कई लोग डिग्री करे, मैं डिग्री भी नहीं किया हूँ। और डिग्री करने के लिए हमारे पास उस टाइम पे पैसा नहीं था। तो आज कई लोग डिग्री कर चुके हैं मेरे वार्ड में, तो भी वो लोग कुछ काम नहीं बैठे हुए घर पे। तो मैं वो लोगों को कुछ एक आवा एक पोजीशन पे देखना चाहता हूँ आने वाले।
कृष्णा जी, ब- ये देखिए वो एरिया कम्प्लीटली एक मुस्लिम एरिया है, तो क्या आपको लगता था कि भाई मुस्लिम कम्युनिटी आपको सपोर्ट करेगी? क्योंकि वो एरिया में आपने एक अच्छी बात की कि भाई गंगा जमुना तहजीब को बरकरार रखते हुए लोगों ने जिस तरीके से आपको वहाँ का लीडर चुना है, आपकी माता जी को वो मुकाम दिया है, आपको लगता था कि मुस्लिम तबके से आपको सपोर्ट मिलेगा?
देखो, आज मेरा बैठना उठना मुसलमान लोगों में ज़्यादा है। आज भाइयों के जैसे रहते हम। आज हमारे स्पेशली गुलबर्गा के जो मुसलमान लोग हैं, आज यहाँ पे जात पात नहीं करते।
आज हमारे दावत में वो लोग आते हैं, उनके दावत में हम लोग जाते हैं। वो सेकुलर माइंड के मुसलमान हमारे गुलबर्गा में है। ये आजकल जो एक कम्युनल पार्टी वाले भटक रहे ना, ये लोग चले जाते, टेम्पोररी है। वो सेकुलर माइंड रख के हुए आज सेकुलर एक माँ, मेरी माँ ने उनकी माँ ठहरी बोल के आज लोग साथ दे के हमको जिताए वहाँ पे। मेरे को बीजेपी वाले, कांग्रेस वाले, कई मेरे जान पहचानत के लोग मेरे को बोले, अरे भाई वहाँ पे मुस्लिम ही रहे, आपको कैसा साथ देते बोल के।
बस।
तो आज वो लोगों के मुंह पे मारे जैसा ही आवाम की है वहाँ पे, वार्ड नंबर सोलह
यानी आवाम का काफ़ी सपोर्ट रहा
सपोर्ट रहा। आज वो लोगों के मुंह पे मारे जैसा हो गया है कि कहीं ना कहीं आज हिंदू मुस्लिम जो बात करते लोग वो नहीं है हमारे पास। मैं जात का हिंदू हूँ, आप जात के मुसलमान हैं तो आप मेरे भाई हैं, तो वो हमारे ब्लड में है, हमारे नेचर में है, सेकुलर बोले सब। तो इसलिए आवाम वहाँ पे समझ गए, जो सीनियर्स है, बुजुर्ग लोग हैं, कई लोग के पास मैं गया, बोले कि नहीं हम इतने साल कांग्रेस को वोट दिए, बोले मैं बोला हाँ ठीक है आप कांग्रेस को वोट दिए, इस बार मेरे को वोट दो, मेरे माँ के लिए मैं बेटा आपके बीच है, एक बार हमको खिदमत करने का मौका दे। बराबर वो लोग साथ दिए। आज लोग बोलते हैं ना वहाँ पे, अरे कांग्रेस का गढ़ है, ये झूठ है, ये बीजेपी का गढ़ है, ये झूठ है, ये जेडीएस का गढ़ है, ये पूरा झूठ है, ये गढ़ किसका नहीं है, आवाम किसकी गुलाम नहीं है, आवाम सिर्फ जो है, जो बंदा जो लीडर आवाम के बीच आके काम करना चाहता, आवाम उसका साथ देता है।
किसका? पब्लिक का, आवाम का, बिल्कुल सही है, उसका साथ देते, बेशक, बिल्कुल बिल्कुल सही बात है,
ये मैं ये छाती ठोक के मैं बोलना चाहता हूँ ये बात।
बिल्कुल आपने सही बात कही कि भाई आवाम के यानी लीडर वही है जो आवाम के दिलों में अपनी जगह बनाए और आवाम की हर परेशानी के मसले मसाइल को हल करे। कृष्णा जी, आने वाले इलेक्शन को लेकर आपकी पार्टी का क्या मैनिफेस्टो है, क्या डेवलपमेंट चाह रही है पार्टी, कहाँ कैसे किस तरीके से अपने कैंडिडेट्स को खड़ा करेगी, क्या टास्क दिया जाएगा?
देखो नॉर्थ में हमारे नासिर उस्ताद साहब वहाँ के कैंडिडेट है, इंशाल्लाह दो बार हम वहाँ पे हमारे नासिर उस्ताद साहब इलेक्शन खड़े थे, कहीं ना कहीं आवाम साथ नहीं दिया है थोड़ा, वहाँ पे हमको डिफीट होना पड़ा। इस बार आवाम भी चाह रही है कि कुछ नया चेहरा होना चाहिए, तो काबिलियत तो जो वो हमारे लीडर में है। आज एमएलए जाके असेंबली में चुप बैठने के एमएलए के लिए आवाम नहीं चुन रही है, आवाम के लिए असेंबली के अंदर आवाज़ उठाने वाला लीडर चाहिए। आज आवाम के बीच जाके असेंबली में आवाज़ उठाना है तो लीडर को कन्नड़ा आना चाहिए, इंग्लिश आना चाहिए, पूरे भाषा आना चाहिए, एजुकेटेड लीडर होना चाहिए नॉर्थ में, वो हमारे लीडर में वो है नासिर उस्ताद साहब।
आपको लगता है क्योंकि इस बार जेडीएस के अलावा कांग्रेस भी रेस में आगे है, बीजेपी भी आगे है, अब तो एमआईएम भी आगे है, तो किस हद तक आपको कठिन नहीं लगता?
देखो अभी मैदान में तीन चार लोग तो उतरने वाले हैं, फर्स्ट किस्मत, दूसरा लोगों का खिदमत करना, लोगों के बीच जाना है। और लोग भी देखो हर टाइम, अभी हमारे वार्ड को लेके ही बोलता हूँ, बीस साल पच्चीस साल से कांग्रेस का वहाँ पे कारपोरेटर जीतते आया बोल के कई लोग बोले, इस बार हमको क्यों साथ दिए? कहीं ना कहीं आवाम चेंजेस चाह रही है। तो इंशाल्लाह नॉर्थ में भी यही होता है। इस बार आवाम हमको मौका देता है बोल देते हैं बोल के हमको कहीं ना कहीं स्ट्रांगली हमको वो दिख रहा है।
सुनने ये सुनने में ये भी आ रहा है कि भाई साउथ से KRISHNA REDDY जी ठहरने वाले हैं आने वाले एमएलए इलेक्शन में, तो किस हद तक ये बात सच है? क्या KRISHNA REDDY जी साउथ में एमएलए को एमएलए की जगह ले पाएंगे, जेडीएस से लड़ने वाले हैं, ये लोगों की लोगों का कहना है।
इंशाल्लाह ज़रूर ठहरेंगे। साउथ में मैं भी एस्पिरेंट हूँ, मैं भी पार्टी के लिए चौदह साल मैं पार्टी में हूँ। साउथ में भी मेरे को इच्छा है कि इस बार वहाँ पे मैं इलेक्शन लड़ूँगा। अगर वहाँ पे भी मेरे पूरे हिंदू भाई, मेरे आवाम, मेरे मुस्लिम भाई, सब कम्युनिटी के लोग वहाँ पे हैं, मेरे रेड्डी समाज के वोट से कहीं ना कहीं मेरे को भी साथ देते हैं बोल के मेरे को भी एक उम्मीद दिख रहा है।
कृष्णा जी देखिए, जिस तरीके से नॉर्थ में कांग्रेस ने अपनी पकड़ मजबूत की है तो साउथ में भी बीजेपी ने अपनी पकड़ मजबूत की है, तो क्या आपको लगता है कि बीजेपी को हरा के आप उस जगह पहुंचेंगे?
देखो यहाँ पे पचास साल सियासत करे वाले को भी हराइस वाले हैं।
अच्छा।
ये कुर्सी, ये पार्टी, ये पकड़ जो आप बोले, ये कोई टेम्पोररी है, परमानेंट नहीं है।
अच्छा,
सबको एक मौका इंशाल्लाह अल्लाह ताला ने देगा। लड़ेंगे हम साउथ में बिल्कुल। पार्टी हाईकमांड अगर हमको लेके आगे टिकट को लेके हर चीज़ से लेके हम लोग पार्टी में हाईकमांड से बात भी किया हूँ। अभी एक साल इलेक्शन है, इंशाल्लाह आवाम के बीच जाऊंगा मैं एक साल। पकड़ कैंडिडेट वो ये वो नहीं है, भले कोई भी कैंडिडेट रहे तो उसके सामने मैं ठहरूंगा।
लेकिन फिर भी कृष्णा जी देखिए, अ, कृष्णा रेड्डी यानी आज की डेट में जब कृष्णा रेड्डी जी की बात होती है तो एक प्रैक्टिकल सा लोगों को नज़र आता है कि भाई हाँ, ये जब आते हैं तो कुछ ना कुछ मसले का हल निकल होता है। चलिए मान लीजिए आप वहाँ से, अ, इलेक्शन लड़े और अगर आप जीत भी गए तो क्या मैनिफेस्टो रहेगा, क्या आप डेवलपमेंट लाएंगे साउथ के लिए?
देखो अभी आप मेरे को एक बात पूछे, बीजेपी यहाँ पे पकड़ बनाए बोले,
जी।
इंशाल्लाह ऐसा कुछ ये नहीं है, मगर मेरे को अगर कंपेयर करेंगे उनको मेरे को बोले तो मैं बहुत छोटा आदमी हूँ।
मेरे माँ बाप जो है पॉलिटिकली बैकग्राउंड नहीं है, मेरे पिताजी एमएलए नहीं है, मेरे माँ एमएलए नहीं, माँ अभी कॉरपोरेटर बने। मैं गरीब फैमिली से आया हूँ, मिडिल क्लास से आया हूँ। जो गरीबी मिडिल क्लास का जो तकलीफ़ है वो मैं बहुत अच्छी तरह जानता हूँ। मैं जो बाय बर्थ जो मैं चाइल्डहुड से जो मेहनत कर लेते आया हूँ, वो आज मेरे को एहसास है कि कहीं ना कहीं लोग जो हमारे साउथ में ट्वेंटी एट विलेजेस आते, कहीं ना कहीं मिडिल क्लास लोग भी बहुत सारे हैं, बैकवर्ड लोग भी बहुत हैं। कहीं ना कहीं लोगों के तकलीफ़ मैं दूर कर सकता हूँ बल्कि वो मेरे में एक कॉन्फिडेंस है।
तो उसके लिए तो आपको कैंपेनिंग बड़ी ज़ोरों शोरों में करनी पड़ी।
इंशाल्लाह मैं पाँच तारीख को अजमेर जा रहा हूँ, उसके बाद मैं मेहंदीपुर बालाजी टेंपल को जा रहा हूँ। वहाँ से आने के बाद में मैं साउथ में भी काम स्टार्ट करूँगा, एक साल है। आवाम के बीच जाऊँगा मैं। देखो अभी जब पकड़ है उनका मजबूती है, फिक्स वोट बैंक है, ये जो वफाएँ चल रही है ये मैं नहीं मानता। देखो आज कारपोरेशन को लेके ही मैं बात करना चाहता हूँ। ट्वेंटी थ्री बीजेपी सीट आए, ट्वेंटी सेवन कांग्रेस, एक इंडिपेंडेंट, चार जेडीएस। आज कांग्रेस के पास ट्वेंटी नाइन सीट है और आज बीजेपी के पास एक इंडिपेंडेंट और ट्वेंटी थ्री ट्वेंटी फोर सीट्स है। और उनके एमएलए एमपी वो सब मिला के लगभग उनके पास एक थर्टी बीजेपी के पास हो रहे, ट्वेंटी नाइन कांग्रेस के पास हो रहे। मेयर बनाने के लिए थर्टी टू सीट्स चाहिए। किंग मेकर तो हम लोग हैं,
अच्छा, किंग मेकर आप लोग हैं,
बहुत पार्टीज को हमारा सपोर्टिंग चाहिए।
लेकिन लोगों का तो कहना है कि भाई जेडीएस ना अब इधर जा सकती ना उधर जा सकती, जेडीएस खुद इंतज़ार कर रही है ताकि या बीजेपी उनको अप्रोच हो या फिर कांग्रेस उनको अप्रोच हो।
देखो अभी आज कांग्रेस पार्टी जो ज़्यादा सीट्स गुलबर्ग में जीत कर आज ट्वेंटी नाइन उनके इंक्लूड राज्यसभा मेंबर और एमएलए मिला के ट्वेंटी नाइन जो सीट्स है, आज कांग्रेस पार्टी को आज जाके बैठना पड़ता, आरसी के पास जाके बैठना। आज गुलबर्ग के मेयर को लेके आज कांग्रेस पार्टी रोल निभाना चाहिए, वहाँ पे जाके लड़ना चाहिए, क्यों बोले तो उनके सीट्स ज़्यादा है। आज ये कांग्रेस पार्टी कहीं ना कहीं चुप बैठने से आज ये बीजेपी वाले
क्या वजह हो सकती है कांग्रेस की खामोशी के पीछे, क्या वजह हो सकती है?
वजह जो है लीडर्स जो है अभी जो लीडर्स है कांग्रेस के कहीं ना कहीं एक दूसरे पे डाल रहे हैं उन्होंने ऐसा ऐसा बोल के, वो मेरे को समझ में आ रहा नहीं। आज बीजेपी आज पाँच छः एमएलसीओ को याद करने के लिए जो हिम्मत की है गुलबर्गा में, इतिहास में फर्स्ट टाइम बीजेपी हिम्मत किया है।
इसके पीछे कहीं ना कहीं कांग्रेस का भी हाथ हो सकता है।
अच्छा, कांग्रेस का भी हाथ हो सकता
हम्म? हाँ, आज शायद अभी पांच ऐड हो चुके हैं, बीजेपी को किसी की भी ज़रूरत नहीं चाहिए जेडीएस का बोल के ऐसा बोल रहे। अभी तक डेट नहीं आया, एक बार डेट लाए थे ये लोग, उस टाइम पे ये लोग क्यों इलेक्शन नहीं किए, मैं पूछना चाहता हूँ बीजेपी वालों से। जब 20 तारीख को जब डेट आया था उस टाइम पे आप क्यों पोस्टपोन किए? कहीं ना कहीं बीजेपी को भी डर था कि हम लोग मेजोरिटी फ्रो नहीं कर सकते बोल के।
है, लेकिन इसकी इस बीच तो अवाम काफ़ी परेशान है। देखिए, बीजेपी, जेडीएस और कांग्रेस के इस रणभूमि में मेयर को लेकर जो बॉडी नहीं बन रही है तो कहीं ना कहीं कारपोरेटर्स को भी इसको धक्का हो सकता है।
देखो, इलेक्शन मैं सोचता हूँ लगभग मेयर इलेक्शन साढ़े तीन चार साल से नहीं हुआ है। जब पाँच साल के बाद हर पाँच साल को इलेक्शन होना, साढ़े तीन चार साल एडिशनल दिन चले गए।
बिल्कुल चले गए,
आज आवाम की खिदमत नहीं हो रहा है, आज गुलबर्ग में डेवलपमेंट नहीं हो रहा है, आज सिटी कॉरपोरेशन ऑफिसरों का हुकूमत चल रहा है यहाँ पे और प्रॉपर काम नहीं चल रहा। कहीं ना कहीं ये मेयर नहीं बनने से बहुत सारे मसले भी पैदा हो रहे हैं। कॉरपोरेशन का फंड नहीं आ रहा है, के के आर डी भी आज कॉरपोरेशन को दो तीन साल हो गए फंड नहीं दिए, क्यों क्यों नहीं दिए? वजह होना ना। कहीं ना कहीं ये डेवलपमेंट को लेके आज बीजेपी हुकूमत में है। हम बहुत सोचे थे कि अरे बीजेपी हुकूमत में बहुत सारा डेवलपमेंट होता है, आज के के आर डी बी भी उनके हाथ में ही है बोल के सोचे, मगर वो लेवल का डेवलपमेंट हो रहा नहीं। आज मेयर को लेके चुप बैठे अभी तक। जब ये पाँच छः लोगों को आप ऐड करके हुकूमत करना चाह रहे हैं तो इलेक्शन ही क्यों किए? आज जो पचपन कारपोरेटर जो जीते हैं, आज कई लोग प्रॉब्लम, फाइनेंशियली प्रॉब्लम कर लेके कुछ भी कर लेके ये लोग जीते पचपन। मैं ये बीजेपी वालों से बोलना चाहता हूँ, जब ये पाँच छः एमएलसी को आप ऐड करके जब ये मेयर इलेक्शन मेयर बनाना चाह रहे तो पचपन एमएलसी तो आप लाके बनाओ फिर ऐसे। क्यों?
तो वजह क्या हो सकती है कि इतना, एक तो कारपोरेशन इलेक्शन इतना लेट हुआ और फिर ऊपर से बॉडी कायम करने के लिए इतना आ, लेट, तो आ, आपको नहीं लगता कि आवाम बीच में पीछे जा रही है, कि आवाम के डेवलपमेंट रुके हैं, एरिया को लेकर अगर कारपोरेटर से बात करते हैं तो वो कहते हैं कि भाई बॉडी कायम नहीं है, तो इसका तो कहीं ना कहीं धक्का आपको भी लगा होगा।
देखो, धक्का तो हमको लगा है, भले हम चार जीते मगर हमको भी धक्का लगा है। आवाम की खिदमत करने के लिए हमको तकलीफ हो रहा है, कुछ नए काम करने के लिए हमको वहाँ पे फंडिंग नहीं है कॉरपोरेशन में। हम कुछ पूछने जाते बजट नहीं है बोल के बोलते, बॉडी नहीं है बोल के बात करते। कहीं ना कहीं हमको भी धक्का लग रहा है। और इसके पीछे जो है, जो आज रूलिंग गवर्नमेंट बीजेपी है, ये लोग यहाँ पे काम करना चाहिए। बीजेपी वाले बोलते बीबीएमपी में कांग्रेस वाले दो लोग ऐसी किए बोल के।
अच्छा।
अरे कांग्रेस वाले गलती किए, तुम भी गलती करने जा रहे हैं। कांग्रेस वाले किए, दो किए बीबीएमपी में, हम भी क्यों नहीं करना बोल के आज बीजेपी जिद पे अड़ के कर रहा है।
अच्छा, आपका कहना है कि भाई बीजेपी की बीजेपी की एक अपनी जगह अकड़ है कि जो हम क्यों आगे बढ़े।
हाँ, बीजेपी देखो, मैं मेरे को कई लीडर्स मेरे से भी बात किए बीजेपी के, नहीं हम लोग सिंगल मेजोरिटी प्रूव कर रहे हैं हम कॉरपोरेशन में।
अच्छा, बीजेपी चाहती है सिंगल मेजोरिटी प्रूफ करके आगे आए।
हाँ, हम बोले welcome है आपको, आप सिंगल मेजोरिटी प्रूव करिए।
आपको क्या लगता है बीजेपी सिंगल मेजोरिटी प्रूफ करके आगे बढ़ सकती?
नहीं नहीं बढ़ सकता। आज ये पाँच छः एमएलसी अगर ऐड होके भी अगर बीजेपी करे तो भी एक साल सिर्फ, उसके बाद आगे मुश्किल हो जाएगा,
यानी बीजेपी आगे टिक नहीं पाएगी।
नहीं टिकता।
तो क्या आ, कृष्णा जी आ, ये इस बात का तो खुलासा हो गया कि आने वाले एमएलए इलेक्शन में साउथ से आप भी एस्पिरेंट रहेंगे, तो क्या मैसेज देना चाहेंगे आवाम को आप, क्योंकि आप एक प्रैक्टिकल पर्सन है, एक उभरते युवा नेता हैं, यानी आपने नॉर्थ और साउथ की ये छवि को ठीक से आपने स्टडी भी की है, आपको लगता है कि कौन सी चीज़ की क्या ज़रूरत कहाँ पे है, तो क्या कहना चाहेंगे आप आवाम को?
देखो, मैं आवाम के बीच जाऊंगा, मैं साउथ में ठहरना तो पक्का है, आवाम के बीच जाऊंगा।
जी।
वहाँ पे अगर आने वाले दिनों में अगर आवाम हमको साथ देती है, नॉर्थ साउथ में अगर सेडम चिंचोली यहाँ भी हमारे कैंडिडेट स्ट्रांग है, सेडम के हमारे बालराज गुत्तेदार, याकापुर साहब चिंचोली के संजू याकापुर, यहाँ पे नॉर्थ में हमारे नासिर उस्ताद साहब है, साउथ में मैं एस्पिरेंट हूँ। अगर वहाँ पे मैं आवाम के बीच जाऊँगा, आवाम की खिदमत मैं क्या करना चाहता हूँ, वहाँ पे जो युवा, जो आज पीढ़ी है, नौजवान जो आज वहाँ पे हमारे साउथ कॉन्स्टिट्यूंसी में जितने भी लोग एजुकेटेड होके भी अनएजुकेटेड के जैसा फिर रहे हैं, इसके ऊपर ध्यान देना चाहिए सरकार को।
ना जी, अगर एमएलए इलेक्शन की अगर हम बात करेंगे, जब आप एस्पिरेंट रहेंगे, साउथ को लेकर काफ़ी पेचीदगी बातें होती है कि भाई साउथ की सीट जीतना बहुत टफ है, बहुत मुश्किल है, और वहाँ डेवलपमेंट को, को लेकर भी लोगों की काफ़ी शिकायतें हैं। तो क-, कभी आपने सर्वे किया साउथ को, तो कहाँ क्या आपको कैसा लगा कि भाई यहाँ ये चीज़ होने से कुछ प्लस पॉइंट हो सकता है, कुछ लोग आपकी तरफ खींचे चले आते हैं?
देखो, साउथ में जितना डेवलपमेंट होना था वो डेवलपमेंट नहीं हुआ है।
अच्छा,
आज वहाँ पे ओपन ड्रेन, बड़े बड़े ड्रेन्स बन रहे, ब्रिजेस बन रहे, वो कहीं ना कहीं काम में भी क्वालिटी में फ़र्क है।
हम्म, हम्म,
रोड्स को लेके, एरियो में रोड्स को लेके बहुत सारे काम वहाँ पे पेंडिंग है साउथ में। आज लेबर लोगों के लिए, लेबर्स कार्ड के लिए, आज डेली वेजेस पे जाने वाले लोग, ये लोगों के लिए एक ठिकाना नहीं है।
अच्छा।
आज ऑटो ड्राइवर्स है, कहीं ना कहीं वो बेचारे ऑटो लेके बाहर निकलते हैं, वो लोगों को धंधा होता नहीं होता, उनके बारे में भी सोचना है। गरीबों के लिए क्या बेनिफिट दी है सरकार साउथ में बोलो। और ये टफ है, मुश्किल है, ये तो टफ से और मुश्किलों से तो हम डरने वाले नहीं।
यानी ठहरना पक्का है।
अच्छी नीयत रख के आवाम के बीच, लोगों के बीच जाऊंगा मैं, वोट मांगूंगा, लोग साथ देंगे तो इंशाल्लाह आने वाले पाँच साल उनका भी खिदमत करूंगा। मंजिल अभी बहुत लंबा है मेरा, अभी थर्टी टू है एज।
<laughs> अच्छा, और आगे जाना है।
हाँ, अभी लोगों के बीच जाना है, खिदमत करना है, मंजिल बहुत दूर है, मगर इंशाल्लाह इस बार 2023 में मैदान में तो कूदना है, आवाम के बीच जाना है। मैं बोलो ना, जो बैकवर्ड, जो एजुकेटेड होते हुए अनएजुकेटेड के जैसा जो रिएक्ट कर रहे लोग, नौजवान जो हमारे साउथ में भी, ये लोगों के लिए मैं कुछ प्लेटफॉर्म लेके आऊँगा।
अच्छा।
ये लोगों के लिए कुछ, आज उनकी माएँ हमको दुआएं मिलना वैसा काम मैं करूँगा। आज साउथ में ज, जितने भी माएँ और हमारे पिताजी के उम्र के लोग हो सकते हैं, उनके बेटों के लिए मैं जाके वोट मांगूंगा तो मेरे को हंड्रेड परसेंट लोग साथ देंगे बोल के मेरा वो कॉन्फिडेंस है। अब वो लीडर्स बहुत, दोनों पार्टियों के पास लीडर बहुत है,
कंपटीशन ज़्यादा है।
आ, पैसा भी बहुत है। अब कहीं ना कहीं लोग बोलते हैं अरे टफ है वो है बोल के, वो आवाम के बीच जाने के बाद में मालूम होता आने वाले दिनों में टफ क्या है, हार क्या है, जीत क्या है, सब मालूम हो जाता। इंशाल्लाह आने वाले दिनों में वहाँ पे हम फाइट करेंगे साउथ में।